Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 14 मई 2024 के तीन प्रमुख समाचारों को देखते हैं, जिसमें से पहला समाचार है भारत और ईरान के लिए चाबहार बंदरगाह का महत्व। ये क्यों हम पढ़ रहे हैं? क्योंकि कल ही भारत और ईरान के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है चाबहार बंदरगाह को अगले 10 साल, चाबहार बंदरगाह के एक जो है पार्ट को अगले 10 साल के लिए संचालन के लिए समझौता किया गया है। ठीक है, तो इसको हम पूरे डिटेल में समझेंगे। दूसरा समाचार है कि सुअर की किडनी ट्रांसप्लांट करने वाले, लगाने वाले पहले व्यक्ति जो जिसको लगा था उसकी 2 महीने बाद यानी मृत्यु हो गई है। यानी ऐसा व्यक्ति जिसको सुअर की किडनी लगाई गई थी, ट्रांसप्लांट की गई थी अमेरिका में, उसकी मृत्यु हो गई है। हालांकि डॉक्टरों ने कहा है कि उस किडनी फेल उसकी वजह से नहीं हुई है, किसी अन्य कारण से हुई है। तो इसको हम समझेंगे कि क्या मामला है, क्यों सुअर की किडनी लगाई जाती है, इसे जो कहा जाता है जेनो ट्रांसप्लांटेशन, उसका क्या अर्थ होता है, क्यों उसकी क्या आवश्यकता है, उसकी क्या समस्या है उसमें, वगैरह वगैरह समझने की कोशिश करेंगे। इसके बाद जो तीसरा समाचार है वो ये है कि भारत का जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, वो एक संस्था है global alliance for national human right institute, G G A N H R I बोलते हैं, जो देश, विभिन्न देशों के ह्यूमन राइट इंस्टीट्यूट्स या संस्थाओं को एक्रेडिटेशन देता है, स्टेटस देता है ए या बी। तो भारत को मिला हुआ स्टेटस ए था, हालांकि पिछले 2 सालों से वो सस्पेंडेड है। उस पे भी द हिंदू में है कि ये सस्पेंडेड वाला जो फैसला लेना था कि एक्रेडिटेशन बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना है, लेकिन उसे सस्पेंड किया गया है। कारण नहीं बताया गया, हालांकि उम्मीद है वही जो पिछले साल वाला कारण है वही है, तो इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं। पहला है भारत और ईरान के लिए चाबहार बंदरगाह का महत्व। ये देखिए सर्बानंद सोनोवाल, सोनोवाल जी हैं, ये हमारे जहाजरानी मंत्री हैं, और ये है चाबहार बंदरगाह के संचालन को लेकर हमने एक, एक संस-, एक कंपनी बनाई है आईपीजीएल, और वहाँ की एक कंपनी है पीएमओ। उन दोनों के पोर्ट एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, उन दोनों के बीच में जो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हुआ है। किसके लिए? कि इसको 10 साल के लिए इसका संचालन किया जाए। ठीक है, और इसलिए ये चर्चा में हो गया है चाबहार, और हम चाबहार बंदरगाह को समझने की पूरे डिटेल में कोशिश करेंगे कि ये हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है, ईरान के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, क्या है, क्यों लाया गया है, जब लाया गया था तो इसके पीछे अब तक क्या हुआ है, ये सारी पहलू हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ इससे जुड़ा हुआ है I N S T C या international north south transport corridor, उसको भी हम समझेंगे। ठीक है, चर्चा में क्यों है तो देखिए, भारत और ईरान ने ईरान में रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण चाबहार बंदरगाह पर एक टर्मिनल के संचालन के लिए 13 मई को यानी कल 10 साल के लिए अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। ये जो चाबहार बंदरगाह है वह ईरान के सीस्तान बलूचिस्तान यानी जो पाकिस्तान का बलूचिस्तान है उसी से सटा हुआ सीस्तान बलूचिस्तान प्रांत है, उसमें एक डीप वाटर पोर्ट है यानी गहरे पानी का बंदरगाह है और ये भारत के सबसे नज़दीक और खुले समुद्र में स्थित है, जहां से बड़े मालवाहक जहाज़ों का हम परिवहन हो सकता है। साथ ही में इसके जरिए हम लैंडलॉक देशों यानी अफगानिस्तान और मध्य एशिया के देशों को होते हुए इसके त-, इस, इससे होते हुए I N S T C या international north south transport corridor भी गुजरने की बात इसमें है। तो आइए ज़रा समझते हैं कि इसकी रणनीतिक अवस्थिति क्या है चाबहार की। तो देखिए, चाबहार यहाँ पे स्थित है, यह ईरान है, यहाँ से हमारा बहुत ही निकटस्थ पड़ोसी पाकिस्तान है। ठीक है, और यहाँ पे ये रेड है चाबहार है हमारा, यह मुंबई एयरपोर्ट है और यहीं पे जो है ग्वादर है। ग्वादर याद रखिएगा, ये यहाँ से सीपेक गुजर रही है चाइना की और चाइना और पाकिस्तान की, जिसमें हमारा गिलगित बाल्टिस्तान वाले हिस्से जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है वहाँ से भी गुजरती है। तो ये इसकी रणनीतिक महत्व देख लीजिए कि एक तो ये ग्वादर के जिस बिल्कुल अपोजिट है, ये ग्वादर जो है बलूचिस्तान वाले में है, चाइना के सीपेक का, चाइना पाकिस्तान सीपेक के, और इसके बाद ईरान में है। यहाँ से हम अफगानिस्तान भी जा सकते हैं और यहाँ से ऐसे होते हुए I N S T C का भी रास्ता गुजरता है, international north south transport corridor. ठीक है, जरा देखते हैं चाबहार, ये ओमान की खाड़ी के मुहाने पर स्थित है, यानी ये इधर ओमान की खाड़ी है, ये ओमान है, इसके खाड़ी के मुहाने पर स्थित है। ईरान का पहला गहरे पानी का बंदरगाह है, और भी बंदरगाह है लेकिन पहला गहरे पानी का डीप वाटर सी है जो ईरान को वैश्विक समुद्री व्यापार मार्ग मानचित्र पर लाता है। डीप सी जो है अमूमन 18 से 20 मीटर गहराई वाले जो बंदरगाह होते हैं उनको बोला जाता है और इसमें बड़े मालवाहक जहाज आ सकते हैं। भारत में अभी एक विंजिम एयर विंजिम पोर्ट बन रहा है डीप वाटर सी, बाकी ज़्यादातर डीप वाटर पोर्ट है नहीं हमारे पास। ठीक है, यह बंदरगाह पाकिस्तान के साथ ईरान की सीमा के पश्चिम में स्थित है और लगभग ग्वादर के बिल्कुल प्रतिस्पर्धी बंदरगाह है और इसके ठीक सीमा के पूर्व में है। यहाँ पे है हमारा चाबहार है, यहाँ पे है ग्वादर। ग्वादर बहुत जरूरी है क्योंकि ये हमारे लिए एक अलग जो है रणनीतिक महत्व प्रदान कर देता है चाबहार के लिए। ठीक है, चाबहार का ईरान के लिए रणनीतिक महत्व क्या है, पहले ईरान के लिए समझ लेते हैं फिर हम अपने लिए भी समझेंगे। तो देखिए, ईरान के लिए ये है कि एक तो उसका पहला ये गहरे पानी का जहां जो है पोर्ट है। और दूसरा इससे गुजरता है I N S T C, international north south transport corridor. अगर वो एक्टिव हो जाता है तो निश्चित रूप से ईरान के उस जहां से ये गुजरेगा, जिन जिन क्षेत्रों से, वो पूरा ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है। ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर में उसमें कई सारी ट्रांसपोर्ट गतिविधियां होती हैं और रूस, भारत, ईरान और मध्य एशिया के देश इसके तहत जो है भारत के जो है मुंबई एयरपोर्ट को रूस के जो है बंदर अब्बास से जोड़ना चाहते हैं। नहीं, रूस का जो है नाम नहीं याद आ रहा है, उससे जोड़ने की ये परियोजना है। वर्ष 2000 में ही ये शुरू की गई थी। हालांकि चाबहार तो 2003 से इसको इसको कार्यान्वित किया जा रहा है, लेकिन उसे 2000 से ही I N S T C जोड़ा जा रहा है, तो उसमें मददगार करेगा। और साथ ही में इस पर जो ईरान पर अमेरिका ने तमाम प्रतिबंध लगा दे रहा है, उस प्रतिबंध से बचाव में भी, पश्चिमी प्रतिबंधों के बचाव में भी उससे मदद मिलेगी, क्योंकि इससे रूस का भी हित जुड़ा हुआ है, भारत का भी हित जुड़ा हुआ है। ऐसे में अगर ये ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर चालू हो जाता है तो अमेरि-, ईरान को अमेरिकी प्रतिबंधों से बचने में मदद मिल सकती है। क्योंकि देखिए, अमेरिका ने ईरान पर भी प्रतिबंध लगाया है, अमेरिका ने रूस पर भी प्रतिबंध लगाया है, और रूस पे प्रतिबंध ईरान के प्रतिबंध से ज़्यादा सख्त है। लेकिन हमारे रूस के रणनीतिक संबंधों के कारण, रूस के चीन के रणनीतिक हितों के महत्व के कारण उन प्रतिबंधों का प्रभाव रूस पे नहीं पड़ रहा, बल्कि उसकी अर्थव्यवस्था और बेहतर तेजी से बढ़ रही है। जबकि भारत ईरान के मामले में इन प्रतिबंधों को स्वीकार करता है, क्योंकि हमारे ईरान के अब तक इतने रणनीतिक हित नहीं जुड़े हैं। लेकिन जब ये चीजें जुड़ जाएंगी, जब देशों के रणनीतिक हित जुड़ जाते हैं, आर्थिक, स्ट्रैटेजिक, अन्य हित जुड़ जाते हैं, व्यापारिक हित, ये सब जुड़ जाते हैं, फिर हमारा उनके साथ दे, उस, उस उनके साथ संबंधों को देखने का नजरिया भी बदल जाता है। ठीक है, अब आप देख ही सकते हैं उन्हीं प्रतिबंधों को हमने ईरान के मामले में माना और रूस के मामले में नहीं माना। ठीक है, तो क्यों? क्योंकि हमारा रूस का संबंध वैसा था। चाबहार का भारत के लिए रणनीतिक महत्व देखें तो जब 2003 में भारत के प्रधानमंत्री उस समय अटल बिहारी वाजपेयी थे, और इस जो उसने इस योजना पर जब उन्होंने हस्ताक्षर किए थे तो इसके तीन घोषित उद्देश्य थे। पहला यह था कि यह भारत के बाहर अपना पहला बड़ा पोर्ट प्रोजेक्ट था या बंदरगाह प्रोजेक्ट था, जिसके तहत हम दुनिया को यह बताना चाहते थे कि भारत अब तटीय यानी अपने देश से बाहर भी इस तरह के बड़े प्रोजेक्ट को संचालित कर सकता है, ऑपरेट कर सकता है। ये तो पहला था। दूसरा ये था कि पाकिस्तान के साथ महत्वपूर्ण तनाव को देखते हुए और अफगानिस्तान को जो ये व्यापार नहीं कर दे, दे रहा था, उससे क्या है कि इसको दीर्घकालिक हम करके अपना एक नया समुद्री मार्ग, यानी जो अभी पहले क्या था कि पाकिस्तान अफगानिस्तान होते हुए हम मध्य एशिया के तरफ जाते थे, लेकिन पाकिस्तान ने हमें ट्रांस जाना आ, कह सकते हो कि आवागमन की सुविधा नहीं दी। उन्होंने यहाँ तक कि गैस और ये जो तापी प्रोजेक्ट और इस तरह बहुत सारे प्रोजेक्ट को हाल्ट किया। अगर वो चलने देता तो शायद पाकिस्तान का भी भला होता, आज रोटी आटे दाल के लिए नहीं रोना पड़ता, दाल तो छोड़ो आटे के लिए रोना पड़ रहा, बाकी तो बात छोड़ दीजिए, और भारत का भी फायदा होता। लेकिन चूंकि संबंध खराब थे तो भारत को विकल्प तलाशना था, तो ये ये था कि पाकिस्तान को बाईपास किया जाए। तीसरा है अफगानिस्तान के लिए भी एक वैकल्पिक मार्ग का हमें तलाश करना था। ये शुरू में तीन थे, अब एक और चीज जुड़ गया है। जैसे देखिए जब मैप दिखा रहा था तो हमने कहा था ना ग्वादर को याद रखिएगा, तो वो ग्वादर क्या, ग्वादर पोर्ट क्या है, कौन बना रहा है? वो पाकिस्तान का पोर्ट है, बना कौन रहा है? चीन बना रहा है। बीआरआई प्रोजेक्ट के तहत, सी, सीपा के तहत, चाइना सीपेक के तहत, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है जो ग्वादर से लेके उधर चीन तक जाता है। इसको काउंटर करने के लिए भारत चाबहार बना रहा है और इसके जुड़कर I N S T से कर देगा, तो वैसे क्या होगा कि ग्वादर का महत्व ही समाप्त हो जाएगा अगर चाबहार हमारा एक्टिव हो जाता है। तो एक तरह से देखा जाए तो पहले इसके तीन उद्देश्य थे रणनीतिक, हमें यह दुनिया को दिखाना था, खासतौर से विकासशील देशों को, कि हम अपतटीय यानी अपने देश से बाहर भी हम इस तरह के बड़े प्रोजेक्ट चला सकते हैं। दूसरा था कि हम चीन को बाईपास कर रहे थे। तीसरा था अफगानिस्तान में हम जुड़ना चाह रहे थे, अफगानिस्तान तक हम अपना कनेक्टिविटी बढ़ाना चाह रहे थे। और अंततः जो है अंतिम जो अब नया लक्ष्य हो गया है कि भविष्य में हम चाइना के सीपेक का विकल्प के रूप में जो है इसे स्थापित करना चाहते हैं। ठीक है, चाबहार बंदरगाह में भागीदारी, भारत की भागीदारी की प्रवृत्ति प्रकृति क्या रही है? तो देखिए 2003 के बाद से जब ये आया था तो शुरू में हमारे लिए अगर देखा जाए, पहले ईरान के बारे में देखें तो हमारा व्यापार जो है ईरान का लैंड रूट से होता था। आज़ादी के पहले जो है पाकिस्तान और भारत एक ही था तो लैंड रूट से होता था। आज़ादी के बाद पाकिस्तान के आ, साथ हमारे संबंध तो पता ही है कि कैसे हो गए थे। आज़ादी के बाद पाकिस्तान बना और पाकिस्तान के साथ शुरू से ही भारत के दो तीन युद्ध हो चुके हैं और संबंध गड़बड़ है, तो इसलिए हमें उधर से जाने का रूट नहीं मिल रहा था और हमें उसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ रही थी क्योंकि हमने एक क्लोज्ड इकॉनमी बना रखी थी। आज़ादी के जस्ट बाद, खासतौर से साठ सत्तर के दशक में हम दुनिया से बहुत ज़्यादा जुड़ाव नहीं रखे थे। लेकिन नब्बे के दशक के बाद, बानवे के बाद जब एलपीजी की नीतियाँ आई, अर्थव्यवस्था खुला, तो हमें दुनिया के अन्य देशों के साथ जुड़ाव महसूस होने लगा। तब हमें जो पाकिस्तान होके रास्ता जाता है जाता था उसको वो हमें खलने लगा और उसके विकल्प के रूप में हमने जो है रास्ता तलाशना शुरू किया। तो दूसरा विकल्प क्या था मध्य एशिया के लिए जाने के लिए या रूस तक जाने के लिए, वो था कि ईरान होके वाया ईरान जाया जाए। तो उसके लिए उस उस प्रदेश में हमने जो है ईरान में क्या किया, अपने लिए एक बंदोबस्त किया। और अब चूंकि चाइना वहां पे BRI belt road initiative बना रहा है और उसके काउंटर करने के लेकर भारत भी पहल कर रहा है, तो चाइना के बीआरआई के और उसमें भी खासतौर से पाकिस्तान के ग्वादर बंदरगाह को देखते हुए भारत के चाबहार परियोजना के लिए विकसित करना महत्वपूर्ण हो रहा है। ठीक है, अब देखते हैं चाबहार परियोजना को लेकर आगे का रास्ता। अभी कुछ दिन पहले याद होगा कि चीन ने, मतलब पहले सॉरी ईरान ने इजराइल पर हमला किया, उसके बाद पश्चिमी देशों ने, अमेरिका सहित यूरोपीय देशों ने चीन पे और कड़े प्रतिबंध लगा दिए। ऐसे में अब ये प्रश्न है कि इसका भविष्य क्या होगा, क्योंकि अगर भारत आगे बढ़ता है तो निश्चित रूप से उसे प्रतिबंधों का सामना करना पड़ेगा। और ईरान, पाक, रूस के साथ भारत आगे बढ़ता है क्योंकि रूस और भारत के संबंधों को यहाँ तक कि पश्चिमी देश भी समझते हैं कि जैसे आपको पता हो ना कि कोई आपका करीबी हो, अगर कोई कहे कि उसको छोड़ दो नहीं हम तुम्हें छोड़ देंगे, अगर आपको ये पता रहेगा कि वो उसको नहीं छोड़ेगा आपको छोड़ देगा, तो आप ऐसा कहोगे ही नहीं। लेकिन रूस और भारत के संबंधों को लेकर तो पश्चिम के देशों को पता है, क्योंकि भारत और रूस एक दूसरे के साथ और खासतौर से रूस भारत के साथ बुरे से बुरे वक्त में खड़ा रहा है। उसके अपने हित रहे होंगे लेकिन खड़ा रहा है। ऐसे में भारत भी रूस के साथ खड़ा है और इसको पश्चिमी देश भी जानते हैं। लेकिन ईरान के साथ भारत के संबंध अच्छे रहे हैं, बुरे नहीं रहे, अच्छे रहे हैं, ऐतिहासिक रूप से भी बहुत अच्छे रहे हैं, लेकिन इतने मजबूत नहीं हैं कि हम उसको लेकर पश्चिम के देशों के साथ टकराव करें। लेकिन अगर भारत का वहां पे उपस्थिति होती है, भारत वहां के डेवलपमेंट को करता है, उसकी बात को सुनता है और ईरान उसमें बद, अपने प्रवृत्ति में बदलाव करता है, तो ईरान और भारत के ये स्ट्रेटेजिक संबंध पश्चिम के देशों के लिए भी शांति स्थापना में महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो वही बात है कि चाबहार परियोजना अपनी चुनौतियों के साथ जुड़ी हुई है और इसमें से सबसे बड़ा है अमेरिकी प्रतिबंध और दबावों के प्रति संवेदनशीलता, अफगानिस्तान में स्थिरता और निरंतर अनिश्चितताएं। लेकिन सक्रिय और दूरदर्शी कूटनीति, क्योंकि दूरदर्शिता दिखानी होगी, भारत को भी दिखानी होगी, ईरान को भी दिखानी होगी और पश्चिम के देशों को भी दिखानी होगी। अगर ये करता है और परियोजना के कुशल कार्यान्वयन और संचालन के माध्यम से अगर होता है तो ईरान और भारत इन चुनौतियों पर काबू पा सकते हैं और चाबहार परियोजना को एक व्यवहार पारगमन केंद्र और लिंक के रूप में बनाए रखने में सक्षम हो सकते हैं। हमें उस दिखाना है कि उस क्षेत्र के लिए यह महत्वपूर्ण है। हालांकि रूस भी अब आईएनएसटीसी प्रोजेक्ट पर तेजी से काम कर रहा है और रूस ने भी अब अपने को तेल के अलग भी अपने यहाँ अपनी अर्थव्यवस्था को डेवलप करने के लिए पहल शुरू कर दी है। वहाँ के राष्ट्रपति ने रूस को तेल और वो चीजें हथियार से अलग भी अपने को डेवलपमेंट के रूप में वो स्थापित करना चाह रहे हैं और उसके लेकर अभी कुछ दिन पहले ही बताए थे कि रूस आईएनएसटीसी को डेवलप करने के लिए उसने अर्मेनिया को, सॉरी अजरबैजान को कहा है कि आप अपने यहाँ इस चीज़ को तेज करिए, ठीक है। तो ऐसे में उम्मीद है कि एक और जो पक्ष है रूस वाला और भारत वाला जो धुरी बन रही है, उसमें ईरान भी अगर शामिल होता है और मध्य एशिया के देश भी शामिल होते हैं तो ये भी प्रोजेक्ट संचालित हो सकता है, क्योंकि इससे भी काफ़ी कुछ विकास की संभावनाएं दिखाई देती हैं, ठीक है। आइए इससे जोड़ते हैं कि चाबहार और आईएनएसटीसी, क्योंकि चाबहार का महत्व तो अफगानिस्तान आदि के लिए तो चलो भारत के लिए है, लेकिन आईएनएसटीसी जो है जो इसको रणनीतिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण बना देता है ईरान के लिए भी, भारत के लिए भी और मध्य एशिया के लिए भी। तो अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे से जुड़ा ईरान और कैस्पियन सागर के माध्यम से शिपिंग, सड़क और रेल सहित बहत्तर सौ किलोमीटर लंबे मल्टी मॉडल परिवहन गलियारे के माध्यम से भारतीय बंदरगाहों को रूसी संघ से जोड़ता है। और ये दो वर्ष 2000 में इसको लेकर जो है भारत, ईरान और रूस द्वारा कल्पना की गई थी, जिसके आने में काफी समय हो गया है। क्यों हो गया है? क्योंकि उस दौरान जो है रूस भी बहुत अनिश्चितता के दौर से गुजर रहा था, मध्य एशिया के देशों में भी बहुत सारी समस्याएं थी और ईरान में भी जो कह सकते हो कि आप उसके जो प्रतिबंध है अमेरिका के कारण, उसमें भी काफी दिक्कत आई थी, ठीक है। लेकिन आईएनएसटीसी से जो है भारत को जोड़ने वाला, आईएनएसटी की, आईएनएसटीसी की सबसे खास बात है कि यह भारत को रूस से जोड़ने वाला सबसे छोटा व्यापार मार्ग है। 2014 में एक अध्ययन हुआ था जिसमें बताया गया था कि आईएनएसटीसी पारंपरिक स्वेज मार्ग की तुलना में 30% सस्ता है और 40% छोटा रास्ता है। इससे जाने, यूरोप जाने वाले पारगमन समय में 45 से जो 60 दिन लगता है वो 23 दिन हो जाएगा, यानी कि समय भी बचेगा और पैसा भी बचेगा, जिसके कारण हमारा जो लॉजिस्टिक खर्च है वो कम हो जाएगा। इसीलिए भारत इन प्रतिबंधों के बावजूद भी चाबहार बंदरगाह पे आगे बढ़ने के लिए लगातार प्रयासरत है, ठीक है। चलिए अब आगे जो होगा उसको देखा जाएगा। आइए देखते हैं सुअर की किडनी ट्रांसप्लांट कराने वाले दुनिया के पहले मरीज की मौत। ये हैं रिक, रिक सैमुअल करके हैं। इनको दो महीने पहले जो है सुअर से एक जेनेटिकली मॉडिफाइड सुअर था, उसको इनकी ज़रूरतों के अनुसार उसको उनमें जीन एडिटिंग करके उसमें कुछ किया गया था और फिर उस उसका किडनी निकाल के इन्हें ट्रांसप्लांट किया गया था। आ, सफल भी रहा था क्योंकि एक दो महीने तक इनके ये ज़्यादा जिए थे, लेकिन कल ही कल परसों में ही इनका जो है देहांत हो गया है। हालांकि डॉक्टरों का कहना है कि वो किडनी फेल्योर के कारण नहीं है, यानी जो किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था उसके कारण नहीं है। इसके पहले दो और मामले हैं सुअर से ट्रांसप्लांट करने के, लेकिन वो दोनों हार्ट के मामले हैं और उसमें भी ज़्यादा दिन तक जीवित नहीं रहा था मरीज। तो आइए ज़रा सा पूरे मुद्दे को गंभीरता से समझते हैं कि चर्चा में क्यों है। तो देखिए, एक सुअर की genetic genetically edited kidney transplant कराने वाले दुनिया के पहले मरीज बासठ वर्षीय रिक स्लेमैन की ट्रांसप्लांट के लगभग दो महीने बाद मौत हो गई है। आ, मार्च में एक मैसाचुसेट्स जनरल अस्पताल है अमेरिका का, वहाँ पे इनका किडनी की गंभीर बीमारी से ये पीड़ित थे और उसमें उनको देखते हुए चूंकि वहाँ पे जितने लोगों को, वहाँ पे क्या दुनिया में जितने लोगों को अंग चाहिए, डोनर चाहिए, उतने मतलब अंग की, मानव अंगों की जरूरत है ट्रांसप्लांट करने के, उतने अंग उपलब्ध नहीं है। ऐसे में वैज्ञानिक इसके विकल्प के रूप में भी चल रहे थे और फिर उन्होंने सुअर के जेनेटिकली मॉडिफाइड सुअर से किडनी को निकालकर इनको ट्रांसप्लांट करने के लिए किया था। और जब ये किया था तो ये कहा गया था कि ये बहुत बड़ा उपलब्धि होगा दुनिया के सामने। लेकिन अब इनकी जो है मृत्यु होने के बाद अस्पताल वालों ने कहा है कि इसका कोई संकेत नहीं कि मृत्यु प्रत्यारोपण के परिणाम स्वरूप हुई है। और इसके पहले दो लोगों को हार्ट का भी सुअर, सुअर से हार्ट निकालकर भी ट्रांसप्लांट किया गया था और लेकिन उन दोनों की भी मृत्यु हो गई है। हालांकि इसके इनके परिवार के सदस्यों ने कहा कि वो डॉक्टरों का उन्होंने शुक्रिया अदा किया कि उनके प्रयासों से ये दो तीन महीने और हमारे साथ जीवन गुजार चुके हैं। ठीक है, मैं आपको बताऊं, आप लोगों को आश्चर्य हो रहा, हो रहा होगा कि जो भी कि सुअर से क्यों ट्रांसप्लांट किया जा रहा है। कि मैं जब पढ़ रहा था तो हमारे टीचर थे बायोलॉजी के, वो ऐसे बता रहे थे, तो उन्होंने कहा था कि अच्छा बताओ तुम अगर मानव प्रत्यारोपण अंग प्रत्यारोपण करा रहे थे, तो उन्होंने कहा कि अच्छा बताओ मानव के शरीर में अगर किसी जीवन, किसी दूसरे जीव से लेना हो अंग तो किससे लोगे? तो कोई बताया कि कुछ भी, कुछ बहुत सारे लोग हैं ना, कोई सुअर थोड़ी नहीं बताया। जब उन्होंने बताया सुअर तो सारे <laughs> लोग जो है अचंभित हो गए, क्योंकि सुअर तो उन्होंने कहा कि सुअर का जो शरीर होता है, जो एनाटॉमी होती है मानव शरीर की या विज्ञान या जो फिजियोलॉजी होती है, वो मनुष्य के ज़्यादा करीब होती है। बहुत ज़्यादा तो नहीं, उसमें कई चेंज किया जा सकता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा करीब होती है और उसमें आसानी से, चूंकि उनका उत्पादन भी बड़े पैमाने पर किया जा सकता है, इसलिए सुअर को प्रिफर किया जाता है कि अगर ऐसा हो। और बहुत पहले, 50 साल पहले एक बार वाल्व निकाल के लगाया भी गया था, हालांकि वो भी सफल नहीं हुआ है। तो ऐसा है, अभी तक प्रत्यारोपण तो कई हुए हैं लेकिन वो उतने सफल नहीं हुए हैं। कोई जैसे इसमें ये दो महीने बाद गुजर गए, हालांकि इनको ये नहीं, इनमें ये नहीं, अस्पताल ये कह रहा है कि प्रत्यारोपण के कारण नहीं है, किसी और चीज़ों के कारण है। तो ये जो सुअर या अन्य जीव का दूसरे में जो प्रत्यारोपण किया जाता है, इसको जेनो ट्रांसप्लांटेशन बोलते हैं। तो पहले देख लीजिए कि सुअर की किडनी ट्रांसप्लांट करने की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि दुनिया भर में अनुमान है कि एक लाख से ज्यादा लोग हैं जिन्हें अंग चाहिए, मानव अंग, उनको उनके अंग फेल हो गए हैं और उन्हें आ, कहीं ना कहीं अंग की जरूरत है, अंग आ, मतलब मानव अंग की, और वो उतने डोनर दुनिया में उपलब्ध नहीं है। ऐसे में वैज्ञानिक लगातार कोशिश कर रहे हैं कि जानवरों को अगर अंगों का प्रत्यारोपण करने में हम सक्षम हो जाए तो ये समस्या हल की जा सकती है। इसी को लेकर जब वैज्ञानिकों ने अध्ययन किया तो उनको सुअर ज़्यादा समझ में आया और वहां से ही कोशिश की कि सुअर को लेकर पहले भी एक आध प्रयोग हो चुके हैं। और जैसे मैंने बताया कि वो मानव ह्यूमन एनाटॉमी के थोड़ा ज़्यादा करीब होता है, इसलिए उसको लेकर ऐसा किया गया है। देखिए जेनो ट्रांसप्लांटेशन या अंतर प्रजाति ट्रांसप्लांटेशन क्या है, तो इसमें यही है, ये डोनर पिग है, शुअर है बेचारा, इससे स्किन या किडनी या और भी चीज़ें निकाल के इसको पहले जैसे जिस सुअर से निकालना जाता है उसको जेनेटिकली मॉडिफाइड कर दिया जाता है कि उसके अंग को, उसका अंग मानव शरीर में आके क्या करे, हमारा इम्यून सिस्टम उस पर हमला न कर दे। देखिए अंग ट्रांसप्लांटेशन बड़ा दिखने में आसान लगता है, जोड़ने घटाने यानी सिलाई उलाई करने का तो चलो वो कठिन है ही है। एक बहुत बड़ी समस्या होती है हमारा इम्यून सिस्टम। हमारा इम्यून सिस्टम ऐसे बना है कि बाहर की किसी भी चीज़ को वो एक्सेप्ट नहीं करता है, उसको मारने को लेकर जो है वो हमलावर हो जाता है। अब ये चाहे कोई वायरस हो, कोई बैक्टीरिया हो या कोई अंग, यहाँ तो अंग ही आ गया, दूसरे शरीर का किसी और का अंग आ गया हो, ऐसे में देखा गया है कि अंग प्रत्यारोपण के बाद भी कभी कई बार क्या होता है कि वो जान चली जाती है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम एक्सेप्ट नहीं करता। हालांकि उसको सही करने के लिए इम्यून सिस्टम को सरप्रास दबाने को लेकर कई सारी दवाएं हैं, किया जाता है कि उसका इम्यून सिस्टम काम न करे, उस पर इतना प्रभावी न काम करे और फिर धीरे धीरे बॉडी उसको एकोमोडेट कर सके। लेकिन कई बार ऐसा नहीं होता है। तो जब मनुष्य से आप अंग लेते हो उसमें यह दिक्कत होती है, ये तो दूसरी प्रजाति ही है, ऐसे में उसको लेने के पहले जेनेटिकली रूप से मॉडिफाइड किया जाता है। जरा सा जेनो जेनो ट्रांसप्लांटेशन के बारे में समझ लें तो कोई भी ऐसी प्रक्रिया जो किसी गैर मानवीय पशु स्रोत से जीवित कोशिकाएं, ऊतक या अंग लेता हो या मानव शरीर के तरल पदार्थ कोशिकाएं, ऊतक या उनका जीवित या गैर मानव पशु कोशिकाओं ऊतकों के साथ पूर्व संपर्क में रहा हो और उसको हम ट्रांसप्लांट करते हैं तो ऐसे को कहा जाता है जेनो ट्रांसप्लांट या अंतर प्रजाति या ट्रांस स्पेसीज ट्रांसप्लांट। ठीक है, इसके फायदे ये हैं कि इसका विकास होता है कि इससे कि जो हमें चिकित्सीय प्रत्यारोपण के लिए अंगों की कमी है, यानी जितनी हमारी मांग है उससे ज़्यादा हमारी डिमांड, जितनी हमारी उपलब्धता है उससे ज़्यादा डिमांड है, इसको ये फुल फुलफिल कर सकता है। लेकिन इससे जैसे अमेरिका का जो ड्रग्स एफडीए है या जो दवा और चिकित्सा आदि को अप्रूवल देता है, उसी की वो परिभाषा भी थी, उसका ये कहना है कि कई बार क्या होता है कि ट्रांसप्लांटेशन अगर हम किसी, भले वो जेनेटिकली मॉडिफाई रहता है, उसमें कोई लेटेंट या छुपा हुआ वायरस हो सकता है जो ट्रांसप्लांट होने के बाद वो मनुष्य में क्या करे, संक्रमण कर दे और उस मनुष्य के साथ जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उनको संक्रमण करके और फिर वो महामारी या महा जो है बीमारी या महामारी का रूप ले सकता है। ये इसको लेकर एक समस्या है।
जैसे अभी हमने जैसे बताया ना कि किडनी के पहले दो और लोगों का हार्ट का जो ट्रांसप्लांट हुआ था, उसमें से ये देखा गया कि एक व्यक्ति की मृत्यु जब सुअर का हार्ट लिया गया था तो उसमें एक छुपा हुआ वायरस था जिसने उस उस व्यक्ति की जो है जान ले ली। तो ऐसे में ये भी हो सकता है कि एक संभावना तो है कि बहुत बड़ा जो अंगदान की लाइन लगी, अंग अंगदान के प्राप्त जो है रिसीवर्स की लाइन लगी हुई है, उसको अगर बचा सकता, अगर ये सफल हो सके, और बचाने की कोशिश की भी जानी चाहिए, मानव जान कीमती है और अगर वो आसानी से पूरी हो सके तो ठीक है, आ, लेकिन उसकी जो चुनौतियां हैं उसको भी ध्यान रखने की ज़रूरत है। ठीक है, जेनो ट्रांसप्लांटेशन कैसे संपन्न किया जाता है, देखिए इसी के बारे में बताते हैं कि जैसे जो सुअर की किडनी है या सुअर का हार्ट है, वो आसानी से बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है, वो कंपेटेबल हो जाता है, बशर्ते उसे पहले उस सुअर के जहाँ जिस सुअर या जिस डोनर से, डोनर पिग से लेना होता है, सुअर कहना ठीक नहीं लग रहा, पिग कह दे रहा हूँ, जिस डो, जिस डोनर पिग से वो लेना होता है उसमें जेनेटिकली एडिटिंग करना पड़ता है, उसको जेनेटिक एडिट करना पड़ता है ताकि वो मनुष्य के अनुसार कंपेटेबल हो सके। और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कि उन आ, जो है ऐसे चीज़ों को बदला जाए, उसमें से हो सकता है कुछ मनुष्य के लिए जो मनुष्य के लिए ज़रूरी जीन है उसको उसके उसमें जीन में डाला जाए, और कुछ ऐसा जो मनुष्य के लिए हानिकारक जीन हो उसको उसमें से निकाला जाए। ये काम कैसगिवी कैस्पर कैसगिवी नाइन आपको पढ़ा ही चुके हैं, जो जेन एडिटिंग टूल्स है उसके तहत ये किया जाता है। इसके बाद सारा एडिटिंग वेडिटिंग करके फिर उसके ट्रांस डोनर से वो निकाल के मनुष्य में लगाया जाता है। और लगाने के दौरान भी ये देखना पड़ता है कि हमारी जो मतलब जिसका वो ट्रांसप्लांटेशन जिसमें जो रिसीवर है या जो अंग को प्राप्त करता है उसका इम्यून सिस्टम उस पर हावी न होने पाए, तो पूरा ध्यान रखा जाता है। हालांकि अभी एक इसमें भी हुआ है और किडनी को लेकर उसके पहले आ, आ, कह सकते हो कि हार्ट को लेकर भी हुआ है, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा सफलता मिली हो ऐसा नहीं है। ठीक है, लेकिन डॉक्टर्स लगे होते हैं। जेनो ट्रांसप्लांट के लिए अक्सर सूअरों का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि उनकी एनाटॉमी और उनका फिजियोलॉजी मनुष्य के काफ़ी करीबी है, उनको बड़े पैमाने पर आसानी से उनका उत्पादन किया जा सकता है। ऐसे में और हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अंगों की, ऐसे में इनको लेकर जो है कह सकते हो कि इनके द्वारा इनके लिए ज़्यादा जो है सूअरों को ज़्यादा जो है उपयोगी पाया जाता है। ठीक है, अगला देखते हैं, भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार की ए स्थिति, ए स्टेटस को लगातार दूसरे वर्ष भी स्थगित कर दिया गया है। हमारे हमने वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में मानवाधिकार को संरक्षण करने को लेकर एक राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की स्थापना की है, जिसके अध्यक्ष सुप्रीम कोर्ट के या तो पहले रिटायर चीफ जस्टिस होते थे, बाद में चीफ मतलब सीनियर जज भी होते हैं, जस्टिस भी हो जाते हैं उसमें रिटायर होने के बाद। और उसमें कई सारे मेंबर्स होते हैं, जैसे महिला का आयोग के जो है चेयरपर्सन उसके मेंबर होते हैं एक्स ऑफिशियो, मानवाधिकार सॉरी माइनॉरिटी कमीशन के भी एक्स ऑफिशियोस होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मानवाधिकारों को संरक्षण के लिए किया गया है। उन्नीस सौ इक्यानवे में एक पेरिस सम्मेलन या सम्मेलन होता है, उसमें यह कहा गया था कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जितने भी देश हैं उनके जो मानवाधिकार के संस्थाएं हैं, ऐसी संस्थाओं की स्थापना किया जाए। उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, उसके बाद देखिए तिरानवे में हमारे यहाँ भी किया गया, दुनिया के अन्य देशों में किया गया है। फिर बाद में ये हुआ कि 93 में ही एक इंटरनेशनल कमीशन बना था, बाद में उसको ग्लोबल अलायंस कहा गया कि इस तरह के जो राष्ट्रीय स्तर के नेशनल ह्यूमन राइट इंस्टीट्यूट्स हैं उनको स्टेटस दिया जाए, और निन्यानवे से स्टेटस मिलना शुरू हो गया था। तो भारत के ह्यूमन राइट कमीशन को भी ए स्टेटस दिया गया था, ठीक है। लेकिन अभी वो दो साल से, पिछले दो साल से सस्पेंड है। 2016 में भी एक, एक साल के लिए था, लेकिन सस्पेंड है। तो आइए इस पूरे मसले को हम समझते हैं कि मामला क्या है। तो देखिए, भारत के मानवाधिकार रिकॉर्ड के लिए एक झटका है। क्यों है अभी बताते हैं। जिनीवा स्थित संयुक्त राष्ट्र से जुड़ी global alliance of national human right institute G A N H R I बोलते हैं, इसने लगातार दूसरे वर्ष भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार की मान्यता, ए स्टेटस की मान्यता जो है स्थगित कर दिया है। यह निर्णय मानवाधिकार परिषद और कुछ संयुक्त राष्ट्र महासभा निकायों में मतदान करने की भारत की क्षमता को प्रभावित करता है। यानी जैसे ए स्टेटस यही G N H G A N H R I में ही दो स्टेटस देता है, ए स्टेटस और बी स्टेटस। टोटल 120 देश इसके सदस्य हैं, जिसमें 88 देशों को ए स्टेटस है और बाकी बाईस, हाँ, बत्तीस देशों को बी स्टेटस है। ए स्टेटस वाले देश को मतदान का अधिकार होता है, इसके, इसके गवर्निंग काउंसिल में वो शामिल होते हैं, और बी स्टेटस वाले उसमें बातचीत तो कर सकते हैं, लेकिन मतदान और गवर्नर गवर्निंग काउंसिल में उनको अधिकार नहीं होता है, ठीक है। तो आइए जरा देखते हैं कि ये मामला जो है कि एन एच आर सी को ए स्थिति को स्थगित क्यों किया गया है, स्थगित किया गया है, सस्पेंड किया गया है, तो क्यों स्थगित किया गया। देखिए, भारत के नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन को लेके कुछ दुनिया के जो एन जी ओज हैं, जैसे ह्यूमन राइट वॉच है या ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है, जिनको यहाँ पे एफ सी आर आई बंद कर दिया गया है, उन लोगों ने कंप्लेन कर रखी है कि भारत का जो ह्यूमन राइट कमीशन है वो पेरिस कन्वेंशन के अनुरूप नहीं है। पेरिस जैसे ह्यूमन राइट इंस्टीट्यूट्स के लिए एक कुछ ये है कि उसमें कुछ चीज़ें होनी चाहिए। जैसे भारत के ह्यूमन राइट कमीशन पे आरोप लग रहा है कि ये जो है पृथक्करण नहीं है। जैसे पुलिस जो होती है, माना जाता है कि वो पुलिस या प्रशासन वो ह्यूमन राइट वायलेशन करने वो उसको है कि वो करती है, वो इसमें पुलिस के मेंबर्स भी शामिल हैं, इसलिए कहा जा रहा है कि एक तो ये पृथक जो है पृथक्करण नहीं हो पा रही है। दूसरा ये है पूरी तरह से समाज में देखा जाए तो ये समाज के खासतौर से अल्पसंख्यक लोगों की भागीदारी इसके संरचना में नहीं है, जबकि ऐसा नहीं है। महिला के लिए तो महिला कमीशन का तो है ही है, इसके मेंबर जो है माइनॉरिटी कमीशन के मेंबर भी इसमें हैं, कोई राजीव जैन जी हैं, लेकिन उनको ये आ, मेरे ख्याल से जो है एनजीओ जो दुनिया की एनजीओ हैं वो जैन को वो माइनॉरिटी नहीं मानती होंगी, इसलिए कुछ इस तरह की बातें कही गई है। और भी शायद जरा जरा देख लेते हैं तो देखिए इनकी पिछली रिपोर्ट में अभी क्यों कहा गया ये नहीं पता है, हालांकि ये बात यही है कि जो पीछे पिछली रिपोर्ट की जो समस्याएं थी उसी को लेकर कहा गया था लागू करने के लिए, लेकिन चूंकि वो जो बातें कही गई हैं जिनकी नियुक्ति करने आदि, वो चुनाव चल रहा है इसलिए अभी नहीं हो सकती है, इस वजह से पुनः वो स्टेटस हटा दिया गया है। तो देखिए इसमें क्या था कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में सदस्यों की नियुक्ति में पारदर्शिता की कमी है, मानवाधिकार जांच की निगरानी के लिए पुलिस अधिकारियों की नियुक्ति और सदस्य पैनल में लिंग और अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व की कमी शामिल है। ऐसा इनके कुछ आरोप है। जैसे बताया नहीं कि महिला आयोग वाले हैं, इकबाल सिंह हैं, वो भी आ, कह सकते हो कि माइनॉरिटी कमीशन सॉरी अल्पसंख्यक पिछड़ा वर्ग से हैं, लेकिन उस ये सब चीज़ों के बावजूद भी आ, ये उसको मान नहीं रहे हैं और ए स्थिति की मान्यता जो है इसमें वापस ले लिया गया है। और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने भी कहा है कि हाँ उन्हें पता है, और उसके जुड़े अधिकारियों ने संकेत दिया है कि जो पिछली साल के मामले हैं उसी तरह की है, लेकिन चूंकि अभी चुनाव चल रहा है ऐसे में अभी उस पर कोई भी निर्णय नहीं लिया जा सकता, यानी कोई नई नियुक्ति नहीं की जा सकती है क्योंकि आचार आदर्श आचार संहिता लगी हुई है। ऐसे में ये कह रहे हैं कि इसमें सितंबर में, इस साल के सितंबर में या अगले साल फिर से बैठक होगी, तो जो उनकी समस्याएं हैं उसको दूर कर दिया जाएगा और ये पुनः स्थिति जो है बहाल हो जाएगी। ठीक है, अब ये देखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार की ए स्थिति की मान्यता। भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरानवे में अक्टूबर 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को संसद द्वारा एक अधिनियम पारित किया गया था, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे, जिसे बाद में 2006 में संशोधन किया गया था, उसके तहत ये किया गया था। और पेरिस सिद्धांतों के तहत, पेरिस प्रिंसिपल बोला जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे का, इसे यानी उन्नीस सौ अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में पेरिस सिद्धांत हुआ था। इसमें यह था कि मानवाधिकार के प्रचार और संरक्षण के लिए राष्ट्रीय संस्थाओं पर एक आयोजित पहली अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला थी।
इसमें पेरिस सिद्धांत स्थापित किए गए थे। उसी के आधार पे इक्यानवे में ये था, तिरानवे में हमारे यहाँ नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की स्थापना की थी। मजेदार बात है, जिस G A N H R I की बात कहते हैं, यानी नेशनल ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूशन को गवर्न करने वाले जो ग्लोबल अलायंस है, उसकी भी स्थापना तिरानवे में हुई थी। हालांकि स्टेटस देने की प्रक्रिया 1999 में हुई थी और जैसे ही 1999 में यह मान्यता प्रक्रिया शुरू हुई थी, भारत के नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन को ए ए स्टेटस मिला हुआ था, जिसे 2006 में जब रिव्यू हुआ था तब भी <coughs> बनाए रखा गया था, 2011 में भी बनाए रखा गया था, 2016 में एक साल दिक्कत थी, फिर 2017 में पुनः दे दिया गया था। लेकिन विभिन्न तरह के सिविल सोसाइटी संगठनों और मानवाधिकार कार्यकर्ताओं द्वारा भारत के रिकॉर्ड के बारे में कंप्लेन करने के बाद 2023 में इसका ए स्टेटस को सस्पेंड किया गया था और 2024 में भी ए स्टेटस सस्पेंड था। मई में पिछली बार भी ये मामला हुआ था और अभी इस बार फिर ये मामला हुआ है। ठीक है, जरा सा समझ लें global alliance of national human right institution क्या है। तो देखिए, पेरिस प्रिंसिपल ये कहता था कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानवाधिकारों के प्रचार प्रसार और उनको संरक्षण देने के लिए हमें एक एक व्यवस्था करनी पड़ेगी, राष्ट्रीय स्तर पे नेशनल ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूट बनाया जाए हर देश पे। जैसे भारत में एन एच आर आई क्या है, हमारा नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, ठीक है। और फिर बाद में उसको गवर्न करने के लिए, उसमें उनका देखभाल करने के लिए, उनको प्रचार प्रसार या नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो अच्छे से काम करें, एक global alliance for national human rights institute बनाया गया था, जिसका काम क्या है कि जो भी इसके सदस्य देश हैं, उनके जो ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूशन हैं, उनको उनके लिए उनके लिए पाठ्यक्रम या उनके साथ प्रचार प्रसार में लगना, उनके साथ मीटिंग करना, या उनको स्टेटस, जो मेन काम है स्टेटस प्रदान करना। ये 120 सदस्य देश में जुड़े हैं जिनको ए स्टेटस और बी स्टेटस दिया जाता है। ए स्टेटस 88 देशों को है अभी वर्तमान में और बी स्टेटस 32 देशों को है। ए स्टेटस उन्हें मिलता है जो पेरिस सिद्धांत या इसे बोलते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थानों की स्थिति से संबंधित सिद्धांत, इससे पूरी तरह से जुड़े होते हैं, यानी पूरी तरह से जो पेरिस सिद्धांतों को अपनाते हैं उनको ए स्टेटस दिया जाता है। और ए स्टेटस मिलने के बाद क्या होता है कि ये जो G A N H R I है, इसकी गवर्निंग काउंसिल में भी वो भागीदार हो सकते हैं और मत देने का भी अधिकार होता है। और जिन्हें बी स्टेटस मिलता है वह वो किन्हें मिलता है, वो लोग जो आंशिक रूप से पेरिस सिद्धांतों को, मानवाधिकार पर पेरिस सिद्धांतों को अपनाते हैं, उन्हें बी स्टेटस मिलता है। ऐसे लोग न गवर्निंग काउंसिल में हो सकते हैं, न उन्हें न गवर्नेंस में इसके शामिल हो सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो ग्लोबल अलायंस है, और न ही वो मत दे सकते हैं। ठीक है, तो भारत का अभी ए स्टेटस सस्पेंड किया गया है पिछले दो सालों से। उसके कारण ये होगा कि भारत इस ह्यूमन राइट्स के ले, लेकर जो भी मतदान प्रक्रिया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, उसमें वो भाग मतलब मतदान नहीं कर सकता है। और बात वही है कि देखिए यहाँ पे चीज़ों को देखने का नज़रिया है। शिकायत करने वाले कौन लोग हैं? वो लोग हैं जिनको भारत में जिन एफसीआरए कैंसिल किया गया है। क्यों कैंसिल किया गया है? क्योंकि वो भारत के इंटरेस्ट, नेशनल इंटरेस्ट को नुकसान पहुंचा रहे थे और वो जिन कामों के लिए यहाँ पे रजिस्टर्ड थे उन कामों के अतिरिक्त काम कर रहे थे। ठीक है, वो आप मानवाधिकार आयोग और इस तरह की चीज़ों को करते हो, लेकिन वो उसको नहीं मान के कोई और काम कर रहे थे। ठीक है, जाके कभी देख लीजिएगा, हमने भी वीडियो बनाए हैं जो एनजीओ के एफसीआरए को लेकर, आप वहाँ पे ढूंढेंगे आपको मिल जाएगा। तो ऐसे में इन लोगों ने कहाँ का कंप्लेन किया, यहाँ पे G N G A N H R I में कंप्लेन कर दिया। और कंप्लेन क्या है कि ये यहाँ पे पुलिस ही जुड़ी है मानवाधिकार जो है जांच में। भारत का कहना है कि पुलिस इसलिए जुड़ी हुई है क्योंकि उसके पास तकनीकी नॉलेज है मानवाधिकार के उल्लंघन की जांच करने के लिए। अगर पुलिस ने कोई मानवाधिकार का उल्लंघन किया है तो आपको जांच करने के लिए भी तो कोई चाहिए ना जो उसको जांच कर सके। तो पुलिस अधिकारी इसलिए होते हैं कि उनको पता रहता है कि क्या-क्या कैसे कैसे चीजें होती हैं। या ये कहा गया कि नियुक्ति में पारदर्शिता नहीं है। भाई हमारे यहाँ बढ़िया कोर्ट जो है जजमेंट है, मतलब हमने एक कानून बना रखा है कि उसका अध्यक्ष जो है सुप्रीम कोर्ट का जो या भारत का जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस होगा वह होगा, या जो रिटायर्ड जस्टिस होंगे वो वो इसमें इसके अध्यक्ष बनते हैं। कई एक्स ऑफिशियो मेंबर्स बनते हैं, जैसे विमेन कमीशन वाले आएंगे, ओबीसी वाले आएंगे, एससी एसटी वाले इसमें आएंगे और माइनॉरिटीज़ वाले भी इसमें आएंगे। तो अब ये बातें हैं कि उनकी देखने की नज़रिया है। अब चूंकि भारत अभी ये बातें नहीं रख सकता है, कुछ एक नियुक्तियां होनी है, चुनाव अभी आ गया है, चुनाव में नई नियुक्ति नहीं हो सकती है, तो इसलिए अब उम्मीद है कि सितंबर में जब यह मामला आएगा तो उनकी जो समस्याएं होंगी उसको दूर कर दिया जाएगा और ये चीज़ क्या हो जाएगा, पुनः हमारा बहाल हो जाएगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। आज क्वेश्चंस आपको पीडीएफ में देंगे, पीडीएफ में जाके आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, जरूर सॉल्व करिएगा। बाकी आप लोग तैयारी रखिएगा, तैयारी करते रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और रिवीजन करते रहिए उन बच्चों के लिए जिनका प्री है। ठीक है, चलिए बाकी बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।